Everyone and welcome back to YouTube channel. So आज की वीडियो में हम java के कुछ फंडामेंटल्स स्टार्ट करने वाले हैं। सो, ये जो सीरीज आपको दिखेगी कंप्लीट, I don't know कि इसके अंदर कितने लेक्चर रिकॉर्ड होने वाले हैं, काफी मैं पहले ही कर चुका हूं जो मैं धीरे धीरे करके अब अपलोड करूंगा। सो, ये complete series I think maybe 200 और टू थ्री हंड्रेड क्वेश्चंस इसके अंदर कंप्लीट होंगे java के। एंड मेन कंसर्न इसमें है वो है डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिथम्स का। तो हमने क्या कर रखा है कि हर प्लेलिस्ट को सेगमेंट वाइज डिवाइड कर रखा है। जो डीएसए को अच्छी तरह जानते हैं या आपने और कोई भी यूट्यूब चैनल के थ्रू उसको समझा है तो मैं आपको एक नॉर्मल वे में उसको बता देता हूं कि जैसे एरे के बारे में आपने कहीं पढ़ा होगा। सो एरेज के हम करीबन 50 टू 60 क्वेश्चंस यहाँ पे ट्राई करेंगे, चाहे वो leetcode के हो, कोर्स फोर्स के हो, इंटरव्यू बिट के हो, ये सारे ऑनलाइन एक प्लेटफॉर्म है, आपको धीरे धीरे पता लगेगा जैसे कि आप हम जानेंगे। सो मतलब array, link list, graphs, tree और ये सब डीएसए के पार्ट हो गया। बेसिक सीखने के लिए FUNDAMENTAL, OPERATOR, LOOPS, CONDITIONS, CONDITIONS में जैसे कि if else आपका हो गया, लूपिंग में for loop, for each loop, कि हर हर कंडीशन के बारे में यहाँ पे जानने की मैं बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबको एक प्री रिक्वेस्ट दे देता हूँ कि मैं यहाँ पे आपको कोई eclipse सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना कि जिस प्लेटफॉर्म पे आप करना चाहते हो आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे कर सकते हो, इवन दो आप नोटपैड के अंदर भी कर सकते हो, note plus, notepad plus plus में भी कर सकते हो, आप विजुअल स्टूडियो कोड में भी कर सकते हो और उसके साथ साथ eclipse में भी कर सकते हो।
वीडियो कोशिश करेंगे।
I don't care आप कहीं से भी कर रहे हो, बट कंसर्न ये है कि फंडामेंटल्स आपको क्लियर होना चाहिए और मेन कंसर्न जो है वो डीएसए का है। तो जो ये वीडियोस आपको दिखेंगी, जो भी मैं वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि I am also a learner, तो मैंने भी जहां से पढ़ रखा है, तो अब मैं वहां जाके बस अब एज अ प्रैक्टिस यहाँ पे वीडियो को प्रेजेंट करने की कोशिश करूंगा आपके सामने, और जितने क्वेश्चंस होंगे हम सारे बैठ के इकट्ठे सॉल्व करेंगे। प्लेलिस्ट आपको देखनी है, हर टॉपिक के मैं अलग अलग प्लेलिस्ट बनाऊंगा। सो जो वीडियोस आएगी वो एक कॉन्टिन्यूस नहीं हो सकती, मे बी if else दो तीन दिन बाद आए, उससे पहले एरे आ जाए। सो, ये सारा जो टॉपिक हो गया प्लेलिस्ट के थ्रू आप एक्सेस करो, वहां पे आपको number wise one two three wise आपको कंप्लीटली एक रोड मैप और उसके साथ साथ एक सीरीज मिलेगी, वो कंप्लीट एक सीक्वेंशियल फॉर्म में होगा। बट जो वीडियो मैं रेगुलर अपलोड करूंगा वो मे बी डिफर कर सकता है। सो, बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, eclipse को डाउनलोड करना है। और eclipse एक सॉफ्टवेयर है बेसिकली, जहां पे हम एक आईडीई सॉफ्टवेयर है, जहां पे हम आईडीई का मतलब क्या होता है, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, जहां पे हम जाके अपना कोड को रन कर सकते हैं। अब मैंने पहले ही आपको बताया था कि ये कोड नोटपैड कहीं भी आप रन कर सकते हैं, बट फिलहाल के लिए हम इसको eclipse में रन करेंगे। डाउनलोड कहां से करना है, आप कोई भी यूट्यूब वीडियोस देख लीजिए, वो आपको बता देंगे। सो, ऐसा कुछ एक वर्क स्पेस खुलता है, इसको लॉन्च पे आपको क्लिक करना है। बाई चांस किसी केस में नहीं आ रहा, डायरेक्ट खुल रहा है, तो that well and good, because मैंने इसके अंदर काफी फोल्डर्स क्रिएट कर रखे हैं। सो, ये कुछ ऐसी आपको एक लाइब्रेरी दिखेगी, ये ये तो नहीं दिखेगा आपको ऐसा जो मैंने बना रखा है ये वाला पोर्शन, बट हाँ ऐसा कुछ आपको पास शो होने को मिल रहा होगा स्क्रीन पे। टॉप मोस्ट लेफ्ट साइड पर जहां आपको मेरा कर्सर पॉइंट दिख रहा है, आपको इस पे क्लिक करना है, इस पॉइंट पे। Then आपको यहाँ पे सोर्स पे क्लिक करना है, यहां तक सबका आएगा, ये डेमो वन ये सब आपके पास अभी नहीं आ रहा होगा। तो सबसे पहले आपको एक पैकेज क्रिएट करना पड़ता है। देखो कोई भी आप फोल्डर क्रिएट कर रहे हो, फोल्डर इसको मानो, ठीक है, तो मैं उसको पैकेज बोलता हूँ या प्रकाश, जो भी आप मेरा नाम देना चाहो। तो न्यू में जाके आप पैकेज एक क्रिएट कर सकते हो। मैं सपोज करता हूँ, सबसे पहले देता हूँ मैं।
ट्यूट अंडरस्कोर वन पहला ट्यूटोरियल है हमारा और इसको हम आज सबसे पहले देखेंगे। ये सारे हम ऐसे ही बनाते रहेंगे, tut one, tut two, tut three, या इनके नेम से भी हम क्रिएट कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। और एक चीज याद रहे, डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं आपको पूरा सोर्स कोड दे दूंगा, जो भी हम यहाँ पे करेंगे इसको मैं डायरेक्ट कॉपी पेस्ट करके कर दूंगा, कोई पीडीएफ कोई ऐसे फाइल कुछ नहीं, डायरेक्ट सोर्स कोड को आप कॉपी पेस्ट करके अपने सिस्टम में रन कर सकते हैं। तो आज का जो सिंपल प्रोग्राम था वो सिर्फ यही था कि एक आपको डेमो देना, बताना प्री रिक्वेस्ट कि इस चैनल पे क्या आने वाला है फर्दर, और एक eclipse एनवायरनमेंट के बारे में डिस्कस करना। जैसे ही आपका देखो ये ट्यूटोरियल खुल जाएगा तो यहाँ पे देखोगे कि आप एक पैकेज क्रिएट हो चुका है व्हाइट फोल्डर के साथ, बट इसके अंदर हमें क्लास बनानी पड़ती है। फोल्डर के अंदर आप बहुत सारी क्या बनाओगे, क्लास बनाओगे। पैकेज के अंदर काफी क्लास बनेंगे, हर क्लास के डिफरेंट नेम होंगे, नेमिंग कन्वेंशंस होंगे। तो ऐसा जब भी जाने के लिए हमें क्या करते हैं, क्लास बनाते हैं जिसको हम नाम दे देते हैं Basix या हेलो वर्ल्ड, जो तुम सब बच्चों का फेवरेट है, हेलो वर्ल्ड को प्रिंट करना है। ठीक है, कोई डॉट java लगाने की इसमें जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली eclipse उसको हैंडल कर देता है। एक ऑप्शन आप देख रहे होंगे यहाँ पे कि which method stub would you like to create. अगर आप पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन पे क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिकली, जैसे अभी आपने पहला मेरा ये चीज देखा, इस बैकग्राउंड के पीछे देखो यहाँ पे जो दिख रहा है आपको, वो आपको देखने को मिल जाएगा। बट अगर बाई चांस आप नहीं भी करते कोई दिक्कत नहीं, फिनिश पे आपने क्लिक करा, आपका कुछ ऐसे करके प्रिंट होके आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। नाउ अब ध्यान से देखना है यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ। सबसे पहले अभी ये मत पूछना कि पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन इनका मतलब क्या होता है, ये जब हम उप्स के कंसेप्ट देखेंगे या उप्स की जो प्लेलिस्ट आएगी कंप्लीट स्क्रैच से, तो एक एक का आपको एक्सेस मॉडिफायर का मतलब पता लगेगा, स्टैटिक का मतलब क्या होता है, मेन क्यों यूज करते हैं, वाई ऑलवेज मेन के अंदर स्ट्रिंग आर्ग्यूमेंट्स ही पास होते हैं, why not integer, ये आप डेटा टाइप्स आपने सीखे होंगे कहीं ना कहीं से, और मैं थोड़ा जानता हूँ कि आपको बेसिक नॉलेज एटलीस्ट होनी ही चाहिए। सो, सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मेन लिखता हूँ। रेदर एक ऑप्शन है आपके पास कि रेदर देन राइटिंग पब्लिक, मैं ये पूरा लिखूं public static void main string. अब बार बार थोड़ा लिखोगे आप ऐसे, जब भी आप नेक्स्ट टाइम से कभी भी कोड करने बैठेंगे हम बार बार ये चीज नहीं लिखेंगे। रेदर देन इसको हटा के हम क्या करेंगे, आपको शॉर्टकट की नोटेशन बताता हूँ। आपको लिखना है मेन, देन आपको कंट्रोल, कंट्रोल आपके माउस कीबोर्ड में देखना, सॉरी कंट्रोल एंड कंट्रोल के साथ स्पेस दबाओ। जैसे आप कंट्रोल के साथ स्पेस दबाओगे तो ये काफी डोमेन्स आते हैं आपके पास, काफी लिस्ट आएंगी। तो पहले वाले में आपको दिख रहा है मेन मेथड लिखा हुआ है, you have to just enter them. जैसे आपने एंटर करा ऑटोमेटिकली आपका क्रिएट होके आ गया। तो अभी मैं एक सिस्टम आपको एक प्रिंट हेलो वर्ल्ड प्रिंट करना सिखा रहा था, और इस जो हमारा टॉपिक है अभी का, इसमें से मैंने आपको बेसिक बताया है। और ये लेक्चर भी जो है पहला जो मैं अपलोड कर रहा हूँ एज अ FUNDAMENTAL लैंग्वेज के तौर पे, वो भी सिर्फ एक बेसिक ही है। इसके बाद सारा हमारे टॉपिक स्टार्ट होंगे एक करके। तो अभी जैसे हम हेलो वर्ल्ड प्रिंट करना है तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, हर कोई बंदा कर देता है। अब मैं आपको ये एक और बताता कि system dot out dot print L N एक कीवर्ड होता है हमारा, जहां पे हम इसको प्रिंट करके लिख सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिखा हेलो वर्ल्ड, ऐसे नहीं लिख सकते, this is not a Python, hello world.
ठीक है, आपने हेलो वर्ल्ड लिखा, आपको क्या करना है, टर्मिनल दिख रहा है रिफ्रैक्टर के नीचे, यहाँ पे लिखा होगा run hello print dot Java, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको जो कंसोल है, देखो नीचे मेरा कंसोल यहाँ पे शो हो रहा है, यहाँ पे प्रिंट होके आ गया हेलो वर्ल्ड। एक सेकंड नोटेशन आप देख सकते हैं, system dot out dot print L N को इतना लंबा हमें नहीं लिखना, अगर अगर system dot out print L N को अगर हमें इतना लंबा नहीं लिखना, उसका एक शॉर्टकट की नोटेशन होता है, जैसे मेन का मैंने आपको बताया कंट्रोल एंटर मार दो, तो वैसे इसका भी होता है, उसको आपको करना है S Y S O, syso, S Y S O, then control enter, same control enter, ये आपको अपना बोलेगा कि आपको system dot out dot print L N print करना है, then enter that command, and यहाँ पे आप कुछ भी प्रिंट कर दो, कुछ भी प्रिंट कर दो, कुछ भी प्रिंट कर दो। जैसे आप प्रिंट करोगे और उसको यहाँ पे रन करोगे तो ये आपका प्रिंट होके आ जाएगा। तो अभी के लिए वीडियो को सिर्फ इतना ही रखते हैं, ये तो सिर्फ एक बेसिक इंट्रोडक्शन था कि हम कौन सा सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं, कैसे पैकेज क्रिएट करते हैं, कैसे क्लास क्रिएट करते हैं, और एक नॉर्मल सा बकवास सा क्वेश्चन हेलो वर्ल्ड और कुछ भी नहीं। ये तो इससे कुछ होना है नहीं फिलहाल, बट मैंने आपको नोटेशन बता दिया कि कैसे आपको इसको प्रिंट करना है। और अभी जो ये कीवर्ड्स आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, मेन, वॉइड, ये वॉइड, स्टैटिक, कि स्टैटिक ही क्यों लिखा, पब्लिक क्यों नहीं लिखा, ये सारे आपको क्वेश्चन हर यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा। बट इसका मेन ऑब्जेक्टिव हम जब हम उप्स पढ़ रहे होंगे तब हम अच्छी तरह देखेंगे। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही। और हाँ, अगर आपको ये एक्सेस करनी है सारी वीडियो तो आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी जो मैं आपको पहले ही बताते हुए आ रहा हूँ, वहां पे वहां वहां के थ्रू आप इसको एक्सेस कर सकते हैं ईजिली। सो अभी के लिए इतना ही। So till then bye bye, take care and have a nice day.